Alright check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। दोस्तों आज हम कंपेयर करेंगे वीवो और Xiaomi की तरफ से रिसेंटली इंडिया में लॉन्च हुए दो एडवांस फीचर वाले 5G smartphones को, जिनका नाम है Vivo V40 और Xiaomi 14 civi, और जानेंगे कि इन दोनों मोबाइलों के फीचर्स के अकॉर्डिंग कौन सा मोबाइल बेटर होगा। सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों मोबाइलों के डिस्प्ले के बारे में, जिसमें Vivo V40 में आपको 6.78 इंचेस के AMOLED display देखने को मिलेगी, वहीं Xiaomi 14 civi में आपको 6.55 इंचेस की AMOLED display देखने को मिलेगी। Vivo में स्क्रीन डेंसिटी 453 ppi होगी, वहीं Xiaomi में आपको 460 ppi screen density देखने को मिलेगी। अगर बात करें स्क्रीन प्रोटेक्शन की तो Vivo में आपको स्क्रीन प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलेगी, वहीं Xiaomi में आपको गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 की स्क्रीन प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी। अगर बात करें वेट की तो Vivo का वेट आपको 190 ग्राम देखने को मिलेगा, वहीं Xiaomi का वेट आपको 177.6 ग्राम देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे Xiaomi आपको काफी लाइट वेट देखने को मिलेगा। अगर बात करें रिफ्रेश रेट की तो दोनों ही मोबाइल में आपको 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी की तो Vivo में आपको फ्रंट और बैक ग्लास और फ्रेम आपको प्लास्टिक देखने को मिलेगा, वहीं Xiaomi में आपको फ्रंट और बैक ग्लास और फ्रेम आपको एल्यूमिनियम देखने को मिलेगा। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो दोनों मोबाइल में आपको एंड्रॉइड 14 ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलेगा। चिपसेट की बात करें तो Vivo में आपको स्नैपड्रैगन 7 जेन 3 प्रोसेसर देखने को मिलेगा, वहीं Xiaomi में आपको स्नैपड्रैगन 8s जेन 3 प्रोसेसर देखने को मिलेगा। अगर बात करें दोनों मोबाइलों के ग्राफिक्स की तो Vivo में आपको एडिनो 720 जीपीयू देखने को मिलेगा, वहीं Xiaomi में आपको एडिनो 735 जीपीयू देखने को मिलेगा। अगर बात करें कार्ड स्लॉट की तो दोनों मोबाइल में आपको माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट देखने को नहीं मिलेगा। अगर बात करें इंटरनल मेमोरी की तो दोनों मोबाइल में 256 जीबी और 512 जीबी के वेरिएंट्स आपको देखने को मिलेंगे। अगर बात करें रैम की तो दोनों मोबाइल आपको आठ जीबी और बारह जीबी के वेरिएंट्स में देखने को मिलेंगे। अगर बात करें स्टोरेज टाइप की तो Vivo में आपको UFS 2.2 storage type देखने को मिलेगा, वहीं Xiaomi में आपको UFS 4.0 storage type देखने को मिलेगा। और अगर बात करें दोनों मोबाइलों के कैमरा सेगमेंट की तो Vivo में 50 और 50 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा सेटअप होगा, वहीं Xiaomi में आपको 50 50 और 12 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की तो Vivo में आपको 50 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा, वहीं Xiaomi में आपको 32 और 32 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे कैमरा सेगमेंट आपको Xiaomi का काफी अच्छा देखने को मिलेगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की तो Vivo में मोनो स्पीकर होगा, वहीं Xiaomi में आपको स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलेगा। और दोनों मोबाइल में आपको 3.5 mm जैक का फीचर देखने को नहीं मिलेगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की तो दोनों मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको अंडर डिस्प्ले देखने को मिलेगा और दोनों मोबाइल में आपको 2.0 टाइप सी यूएसबी पोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी की तो Vivo में आपको इंफ्रारेड पोर्ट का फीचर देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आपको एनएफसी का फीचर देखने को मिल जाएगा। वहीं Xiaomi में आपको इंफ्रारेड पोर्ट और एनएफसी दोनों का ही फीचर देखने को मिलेंगे। अगर बात करें बैटरी की तो Vivo में आपको 5500 एमएच के Li-ion बैटरी देखने को मिलेगी, वहीं Xiaomi में आपको 4700 एमएच के LFP बैटरी देखने को मिलेगी। चार्जिंग की बात करें तो Vivo में 80 वॉट की फास्ट चार्जिंग होगी, वहीं Xiaomi में आपको 67 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी। अगर बात करें दोनों मोबाइलों के कलर्स की तो Vivo में सिल्वर और पर्पल कलर्स होंगे, वहीं Xiaomi में आपको ब्लू, ग्रीन और ब्लैक कलर्स देखने को मिलेंगे। इंडिया में Vivo V40 का प्राइस 53,999 होगा, वहीं Xiaomi 14 civi का प्राइस 42,999 होगा।
तो दोस्तों ये था इन दोनों मोबाइलों का कंप्लीट कंपैरिजन। ओवरऑल देखा जाए तो दोस्तों दोनों मोबाइल में काफी तगड़े फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन परफॉर्मेंस और कैमरा सेगमेंट आपको Xiaomi 14 civi में काफी बेटर देखने को मिलेगा। तो इस कंपैरिजन का क्लियर विनर होगा Xiaomi 14 civi। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में।